दोस्तों कहते हैं कि अगर किसी इंसान के किस्मत अच्छी हो तो वो अपनी मौत को टक से चुकर वापस आ सकता है वहीं अगर किसी की किस्मत खड़ाब हो तो उसके सामने घर बैठे ही कोई बड़ी आफ़त आ सकते है विल इस दुनिया में लखी और अनलखी दोनों ही तरीके के लोग हैं आपने भी अपने आसपास कई ऐसे किस्मत वाले लोगों को देखा होगा जिनकी किस्मत इतनी ज्यादा अच्छी होती है कि जिसमे काम में अपना हाथ आजमाते हैं वो काम बन जाता है और वो अपनी लाइफ में काफे ज्यादा सक्सेस्फुल हो जाता है मुई दूसरी और आपको कई ऐसे बड़किस्मत लोग भी मिलेंगे जिनकी किस्मत इतनी ज्यादा बुरी होते है कि अकर वो सही टाइम पर भी अपने घर से रेलवे स्टेशन निकलते हैं तो ट्रेन अपने समय से पहले ही निकल जाते है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ अनलकी लोग की फणी वीडियो दिखाने वाले हैं जिनने देखकर आपको इन लोग के किसमत पर तरस आने लगेगा और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपके सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि है भगवान ऐसी खराब किसमत किसी को भी ना मिला इसलिए दोस्तों इस वीडियो को अन तक जरूर देखेगा पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सब इसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे अभी कर लें साथ इसके बगल में लगे उस बेल आइकन को भी जरूर अन कर लें ताकि हमारी इसी तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचते रहे हैं तो चलिए दोस्तों बेना देर किये शुरू करते हैं आज के वीडियो सूची आप बहुत मेहनत करके अपना घर बनाएं और जब वो घर पूरी तरह से बन जाए तो उसे दिन एक जोर की आंधी आपके घर को गिरा दे आपको कैसा लगेगा वेल लेगो ब्लॉक्स से बाइक बनाने वाले इन महाशाय के साथ कुछ ऐसा ही हुआ असल में दोस्तों इन्हों ने एक महीने तक देनराथ मेहनत करके लेगो ब्लॉक्स से एक शांदार स्पोर्ट्स बाइक बनाई लेकिन जब ये महाशाय एक टीवी चैनल पे अपने इस बाइक को दुनिया को देखाने गए तो इस चैनल की आंकर ने गलती से इनकी बाइक पे हाथ लगा दिया जिसकी वज़ा से इनकी बाइक जमीन पर गिर गई और लेगो ब्लॉक्स जिन से ये बाइक बरी हुए थे वो सब भी ब्लॉक्स इनकी आँखों के सामने जमीन पर बिखरक है दोस्तों अब आप खुद ही समझ सकते हैं किस बेचारे इनसान को कितना ज्यादा बुरा लग रहा होगा दोस्तों दुन्या भर में हज़ारों लोगों को अपने हाथों में रिंग पहनने का शौक होता है रिंग को लेकर कुछ लोगों को ये भी लगता है कि उसे अपनी उंगलियों में पहनने से उनकी किस्मत अच्छी हो जाएगे लेकिन कुछ लोग अपने शौक में ये ध्यान रखना भूल जाते हैं कि जो रिंग उन्होंने अपनी उंगली में पहन रखे है वो कहीं उनकी उंगली को खराब तो नहीं कर रहे है असल में उंगली का साइज बोड़ने की वज़ा से कभी-कभी रिंग उंगले में फस जाते है जिसकी वज़ा से ब्लड का सर्कुलेशन ठीक से नहीं हो पाता और उंगली काफे ज्यादा मोटी दिखाए देने लगते है अगर आपको हमारे बातों पर यकीन नहीं हो रहा है तो आप इन महाशे की ये उंगली देख सकते हैं अब आप इस रिंग को इनकी किस्मत कहेंगे या इनकी बदकिस्मत है हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं फिल इस तरह उंगलियों में फसी हुए रिंग फिर ब्लेड से काटनी पड़ते हैं और उसके बाद कहीं जाकर इससे चुटकारा मिल पाता है इन महाशे ने भी कुछ ऐसा ही किया लेकिन इन वीडियो को देखकर आपको एबाद तो पता चली गई होगी कि रिंग सिर्फ किस्मत का नहीं कभी कभी बदकिस्मती का भी सिंबल बन जाते है अपने लोगों को कच्रे के डब्बे में कुडा ढलते हुए जरूर देखा होगा लेकिन क्या अपने किसी को अपने मूँ को कच्रे के डब्बे में डालते हुए देखा है क्या वेल, अगर नहीं देखा तो इस विडियो में आप ऐसा देख सकते हैं यह महाश्य एक खिलाडी है और अपनी बॉल को कच्रे के डब्बे में दूण रहा है तिग और पिचारे बॉल ढूंटे ढूंटे खुदी अपने मूँ को कच्रे के डब्बे में फसा बैटते हैं इन्होंने अपने मूँ को कच्रे के डब्बे में से निकालने की पूरी कोशिश के लेकिन काफी देर तक इनका मूँ कच्रे के डब्बे में ही फसा रहा फिर जब आसपास के लोगों के इन पर नजर पड़े तो उन्होंने इनका मूँ कच्रे के डब्बे में से बाहर निकाला वसे मज़े की बात तो ये थी कि ये जिस गेंड को कच्रे के डब्बे में ढूंड रहे थे वो डब्बे के बाहर ही पड़े हुए थे जो शायद इन्हें नजर ही नहीं आई किसी की किस्मत इतने ज्यादा खराब हो तो कोई क्या ही कर सकता है अपने टीवी पर वो प्रोग्राम तो जरूर देखे होंगे जिसके जरिये देश और विदेश की कई बड़े कंपनियां अपने सामान को बेचने के लिए प्रोग्राम करते हुए दिखाई देते हैं ऐसे प्रोग्राम्स में ये अपने प्रोड़क्ट को बढ़ा चड़ा के बताने की कोशच करते हैं ताकि लोग इनका सामान खरीद ले विल आपको इस नापतोल जैसे प्रोग्राम से जुड़ा हुआ ही एक बेहतरीन किसा बताते हैं असल में कुछ हुआ यह कि एक मलेशियन होम शॉपिंग शो पे एक मशूर मलेशियन आक्टर फॉसिया गोस एक डिनर वेर का प्रमोशन कर रही होते हैं वो इस तरह के शो को पहली बार होस कर रही थी और तभी उन्होंने इस डिनर सेट की तारीफ करते हुए एक प्लेट को अपने हाथ में उठाया और कहा कि यह डिनर सेट इतना मजबूत है किसको कितनी भी उचाई से गिरा दो यह तूटेगा नहीं यह कहके उन्होंने इस प्लेट को अपने हाथ से छोड़ दिया और वो जमीन पे गिरते ही चक्ना चूर हो गई अब आप खुद ही समझ सकते ही कि इसके बाद इस डिनर सेट बनाने वाली कंपनी की कितनी बिक्री होगी फूटी किसमत किसे कहते हैं यह आप इन मोहतरमा को देखकर समझ सकते हैं अब देख सकते हैं कि इन मोहतरमा की किसमत कितनी ज्यादा खराब थे अब इस वीडियो में जिस लड़की को कार में बैठा देख रहे हैं इसका मोबाईल खो गया था लेकिन इतनी देर तक कार के धरवाजे में फसे रहने की वज़े से इस मुबाइल की स्क्रीन टूट चुके थे मतलब इस लड़की की किस्मत अच्छी होने के बाद भी इस बेचारी की किस्मत लास्ट में आके फूटी गए अपने शादी बारातों के दोरान होने वाले तमाम फने किस्मों के बारे में सुनाई होगा कि कभी फूपा जी मुँ फुला के बैट जाते हैं तो कई मौसी जी टली होके नागन डांस करने लगते हैं वेल अब हम आपको जून 2009 में इंडिया से बाहर हुई एक शादी की वीडियो दिखाते हैं जिसमें दूला और दूलहन एसाई धर्म के रीते रिवाजन को फॉल्यो कर शादी के पवित्र बंधन में बंदने ही वाले होते हैं कि अचानक लड़की के पिता जी जो आपको काला कोट पहने नजर आएंगे उनके पैंट की होक उन्हें धुखा दे देती है वो तो गनी में उत्रही कि उन्होंने अपने पैंट के अंदर अच्छा खासा बड़ा कच्छा पहना हुआ था नहीं तो आज तो इन महाशे के इजज़त के साथ एक बड़ा कांड हो जाता फिलाल इसके बैद दूलहा और दूलहा इन दोनों के हसी का ठेकाना ही नहीं रहा और चर्च के अंदर लगे माइक पर इन दोनों के हसी को चर्च में मौजूद सभी लोगों ने सुना दूस्तों क्या आपने कभी ट्रेन के विंडो सीट पर बैट कर या ट्रेन के गेट पर बैट कर लंबा सफरता किया गया क्या आपको ट्रेन की विंडो सीट या ट्रेन के गेट पर बैट कर बाहर के नजारे लेने में मज़ा आता है विल अगर ऐसा है तो आपको भारतीय रेल की ये विडियो ज़रूर देखनी चाहिए दुरसल हुआ यूंकि एक ट्रेन जिसका नाम श्रम जीवी एक्स्प्रेस था वो स्टेशन पे पहुंची तो वहां ट्रेनों की सफाई करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली पानी की पाइपलाइन फट चुके थे जिसकी वज़ा से उस पाइपलाइन से तेज धार में पानी बाहर आ रहा था जिब ये ट्रेन इस पाइपलाइन के पास से निकलने वाली पट्री से गुजरे तो इस पाइपलाइन से निकलने वाले पानी ने ट्रेन के साथ इसमें बैठे यात्रियों के भी ऐसे धलाई के जैसी किसी गराज में एक कार मेकानिक के सी कार की करता है इस दोरान वो समझदाट लोग जो ट्रेन की गेट पर बैट कर खुद को हीरो समझते हुए ट्रेन का सफर कर रहे थे उन लोगों को तो इस पानी ने ऐसा दोया कि शायद इसके बाद दुनों ने ट्रेन के गेट पर बैठना ही छोड़ दिया होगा ATM में कैश होता है ये तो आपको बता ही होगा लेकिन क्या अपने ATM मशीन के अंदर किसे इंसान को फसा देखा है गा वेल अगर आपने ATM मशीन में किसे इंसान को फसा नहीं देखा तो आप बिहार से आई इस वीडियो को देख सकते हैं असल में हुआ कुछ यूँ कि ये महाशा एक चोर है और इनका इरादा इस ATM मशीन में से पैसे चोरी करने का था लेकिन इससे पहले कि ये ATM मशीन में से पैसे चोरी करने के अपने मकसद में खामयाब हो पाते उनके आसपास के लोगों को इनके इरादों की भनक लग गई और लोगों ने इन्हें रंगे हांथो पकड़ लिया जब इन्हें लोगों ने ATM रूम के अंदर देखा तो ये ATM मशीन के अंदर बैठे हुए थे अब ये ATM के अंदर घुसकर ATM में रखे हुए कैश के चोरी कैसे कर रहे थे ये तो फिलहल कोई नहीं समझ पाया पर इनके किस्मत में अच्छी खासी सीख जरूर दे थे पत्रकारों का काम इतना आसान नहीं होता क्योंकि नहीं हर तरीके की जगों पे जाकर रिपोर्टिंग करने पड़ते है हर हाल में रिपोर्टिंग करने के चक्कर में पत्रकार कुछ ऐसी गल्तियां कर बैठते है जो कभी-कभी उन्हें काफी ज्यादा भारी भी पढ़ जाते है वेल आप इस वीडियो में भी देख सकते हैं कि ये पत्रकार लाइब रिपोर्टिंग करने में इतने ज्यादा बिजी हो गया थे कि ये भूली गए कि ये रोड पे हैं और उस रोड पे ट्राफिक भी चल रहा है खलाल ये अपनी वीडियो शूटी कर रहे थे कि पीछे से एक बस एकदम इनके करीब से निकल के गुजरे वो तो घनीमत रही कि ये बस से इनके एकदम पास से होकर निकल गई अगर ये फत्रकार साब इस बस की चपेट में आ जाते तो शायद इनका राम नाम सत्य होना तै था जोस्तों चिल्डर्न फार्क में जिन जूलों को लगाया जाता है उन्हें छोटे बच्चों के साइज और वेट को ध्यान में रखकर ही बनाया जाता है लेकिन तब क्या हो जब कोई बड़े उम्र का इंसान अपने बच्पन की आदों को ताजा करने के लिए बच्चों के जूलों में जूला जूलने लगे विल इस वीडियो में आपको जो महाशाय देख रहे हैं वो कुछ ऐसा ही कोशिश करते हुए दिखाई दे रहे हैं वैसे इनमें से कौनसा व्यक्ति आपको सबसे ज्यादा अनलकी लगा हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद